नमस्कार जहीं दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिट से अपकी चेनल फार्मेसी पॉइंट में तो आप सभी को पता है कि अभी उत्तर परदेश फार्मेसी काउंसल में ओनलाइन रेजिस्टीसन हो रहा है लेकिन बहुत सारे जो स्टुडेंट हैं वो ओनलाइन फॉर्म भरते समय गलती कर दो है रहे हैं वो कोई डाकुमेंट को अपलोड करना भूल जा रहा है जैसे फ़र्स्ट येट की मांसल को व कोई अपलोड नहीं कर रहा है या फिर कोई गलट डाकुमेंट अपलोड कर रहा है तो देखिए उसके बाद क्या हुआ है कि अगर आप अपना status चेक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह की query आने की objection देखने को मिल रहा है और ये objection और query जो है वो उत्तर परदेश फार्मेसी काउंटिल की तरफ सिख किया जा रहा है तो देखिए यहाँ पर इस student अपना form भरा है और यहाँ पर query आई है कि first year marksit and intensive certificate section 4 and 5 not found तो इन्होंने first year की marksit को upload नहीं किया है और जो इनका intensive certificate है उसके अंदर section 5 और section 4 जो है वो नहीं सो हो रहा है तो देखिए इस तरह की query आपके application पे भी आ सकती है तो इसलिए जब आप लोग online registration कर दे रहे हैं fees payment कर दे रहे हैं और आपकी slot book हो जा रही है तो उसके बाद आप लोग अपना status जरूर सो करें और उसको check करते रहें अगर वहाँ पे कोई query आ रही है तो उसका reply देना है तो आपको उसका reply कैसे देना है और अगर आप कोई documents को upload करना भूल गए है और उस पर कोई objection आ गया है तो आप उसका reply कैसे देंगे उसका solution का है उसके लिए मैं अलग से वीडियो मना दूंगा लेकिन आप यहां पर देख सकते हैं कि इस तरह की query यहां पर आ रही है कि इन्हों आपको first year के marksit और इसमें जो भी objection लिखा गया है उसको कैसे आपको solution देना है उसके बारे मैं मैं अलग से आपको वीडियो मना के बताऊंगा लेकिन यहां पर कहने मतलब यही कि अगर आप कोई documents को upload नहीं कर पाते हैं या फिर अगर आपने कोई गलट documents upload कर दिया तो आपको इस तरह का objection यानि की query देखने को मिल सकती है तो दोस्तों आपको यह वीडियो कैसे लगए आप इस वीडियो को like करें साथ में चैनल को subscribe करें बेल notification को on रखें जिससे के आने वाले सबी updates आपको तुरंद मिल सके तो आपका यह वीडियो देखने करिए धन्यवाद जैहिंद